Hello friends, welcome to extra knowledge for education. Friends, इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं इंटरमीडिएट की English Prose का ये फोर्थ चैप्टर है, जो कि एनसीईआरटी के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार लगाया गया है, the Home Coming, written by Rabindranath Tagore. The Home Coming ये बहुत ही मोरल लेसन है। ये एक ऐसा लेसन है, इतना इंस्पायर करता है प्रत्येक व्यक्ति को कुछ अच्छा करने के लिए, कुछ अच्छा बनने के लिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं इस लेसन के जो राइटर हैं Rabindranath Tagore के बारे में। Rabindranath Tagore, जिनका जन्म सन 1861 को हुआ और इनकी मृत्यु सन 1941 को हुई थी। Rabindranath Tagore, the distinguished man of letters, was born in Calcutta, Kolkata on seventh May 1861. Rabindranath Tagore, the distinguished man of letters, distinguished कहते हैं प्रसिद्ध, मैन मीन्स व्यक्ति या आदमी, ऑफ लेटर्स शब्दों के, वाज बोर्न पैदा हुए, इन कलकत्ता, कलकत्ता में 7 मई 1861, 1861 को। अर्थात Rabindranath Tagore जो एक बहुत ही महान व्यक्ति थे और बहुत ही फेमस राइटर थे, उनका जन्म सन 1861 को 7 मई के दिन कलकत्ता में हुआ था। He got his education at home. He got उन्होंने प्राप्त की, his education अपनी शिक्षा, एट होम घर पर ही। He was a great poet, dramatist and novelist. वह एक महान पोएट मीन्स कवि, ड्रामेटिस्ट नाटककार एंड नोवलिस्ट उपन्यासकार थे। He is a world famous figure. He is a world famous figure. वह हैं, वर्ल्ड मीन्स संसार के, फेमस मीन्स प्रसिद्ध, फिगर मीन्स हस्ती, विश्व प्रसिद्ध हस्ती हैं। He won the Nobel Prize for literature in 1913 for his collection of poems Gitanjali. He won उन्होंने जीता नोबेल प्राइज, नोबेल पुरस्कार फॉर लिटरेचर साहित्य क्षेत्र में, इन 1913 सन 1913 में, for his collection of poems अपनी कविताओं, उनकी कविताओं का जो एक संग्रह था गीतांजलि में, अर्थात गीतांजलि जो उनकी प्रसिद्ध रचना है उसमें जो कविताओं का संग्रह है उस पर उन्हें सन 1913 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ साहित्य के क्षेत्र में। हिज फेमस वर्क्स आर, उनकी जो प्रसिद्ध बहुत ही फेमस रचनाएं हैं वे हैं गीतांजलि। सबसे पहली, सबसे फेमस, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट उनकी रचना है उसका नाम है गीतांजलि, जो बहुत सारी पोएम का एक कलेक्शन है। Crescent, the crescent moon, fruit gathering and lovers gift, in the novels Gora, the rake and the home. Here we see his idealism and patriotism. ये जो उनकी एक फेमस रचना है द होम, उसमें इनका आइडियलिज्म कहते हैं आदर्शवाद, एंड पेट्रोट कहते हैं देशभक्त, पेट्रोटिज्म देशभक्ति, उसमें उनका हम आदर्शवाद और देशभक्ति देखते हैं। The home coming and the Kabuliwala, Kabuliwala बहुत फेमस उनकी रचना है। Are his fine short story, ये दो जो हैं द Home Coming और एक काबुलीवाला, ये हिज उनकी फाइन मीन्स अच्छी, शॉर्ट स्टोरीज मीन्स छोटी कहानियाँ हैं। विच गिव जो देती हैं अस हमें understanding of human life, understanding means समझदारी, ऑफ ह्यूमन लाइफ मानव जीवन के प्रति, अर्थात हमें ये शॉर्ट स्टोरी सांसारिक ज्ञान के बारे में बताती हैं, आगाह करती हैं कि किस प्रकार एक व्यक्ति को अपना सांसारिक जीवन व्यतीत करना चाहिए। He was knight knighted in 1915। सन 1915 में उन्हें नाइटेड, नाइट कहते हैं सामंत को, उनको सामंत की उपाधि दी गई थी। बट ही गेव, लेकिन ही गेव अप, उन्होंने छोड़ दी the knight knighthood in protest against the Jallianwala Bagh massacre in 1919। सन 1919 में हमारे देश में एक बहुत ही भयानक दुख भरी घटना घटी थी जिसका नाम था जलियांवाला बाग हत्याकांड। उसके विरोध में, उससे दुखी होकर उन्होंने यह उपाधि अपनी सामंत की छोड़ दी थी। He was always addressed Gurudev, और उन्हें हमेशा एड्रेस मीन संबोधित करना गुरुदेव के नाम से, अर्थात Rabindranath Tagore को भारतवासी और और भी और भी उनके अनुयायी गुरुदेव के नाम से पुकारते थे। He died in 1941 और 1941 में उनका देहांत हुआ। बहुत ही मोरल लेसन है, एक शॉर्ट स्टोरीज है। आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ video को लास्ट तक देखिए, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट video है प्रत्येक व्यक्ति के लिए, जो हमें एक ऐसे ऐसी कहानी के बारे में बताती है जो समाज में उन्होंने सन आज से लगभग सौ वर्ष से भी अधिक पहले लिखी, परंतु आज भी ऐसा ही घटित हो रहा है जैसा कि उन्होंने लिखा है। तो प्रत्येक व्यक्ति के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट video है। अब बात करते हैं About the lesson, lesson के बारे में। In the Home Coming by Rabindranath Tagore we have the theme of conflict, control, responsibility, love and isolation. The Home Coming by Rabindranath Tagore जो ये रचना है, शॉर्ट स्टोरी है Home Coming, ये Rabindranath Tagore द्वारा रचित है। We have theme of conflict, और इसमें जो थीम है वे किस चीज़ के ऊपर है? कन्फ्लिक्ट यानी विरोध, लड़ाई झगड़ा, कंट्रोल मीन्स नियंत्रण, रेस्पॉन्सिबिलिटी मीन्स जिम्मेदारी, love and isolation, love means प्यार, आइसोलेशन अलग करना किसी चीज़ को। इतनी सब बातें इस शॉर्ट स्टोरी में आप देख सकते हैं। Taken from his collected stories collection, the story is narrated in the third person. ये जो कहानी है, ये जो टेकन जो ली गई है from his collected story collection, उन्हों का जो एक कहानी संग्रह है जिसे ये स्टोरी, ये कहानी ली गई है। The story is narrated in the third person by an unnamed narrator. और इस कहानी का जो नैरेटर है वो एक अननोन पर्सन है और वो थर्ड पर्सन है ना, इस कहानी में उसका कोई रोल नहीं है जो इसका नैरेटर है। From the beginning of the story the reader realize that Tagore may be exploring the theme of conflict. From the beginning of the story यानी कहानी के शुरुआत से ही the reader जो पढ़ने वाला है रियलाइज वो महसूस करता है that Tagore may be explore the theme of conflict, कि टैगोर में भी हो सकते थे explore the theme of conflict. जो कॉन्फ्लिक्ट है, इसका जो मेन थीम है, जो इसमें विरोध लड़ाई झगड़ा है, वो उसको एक्सप्लोर कर रहे हैं। Makhan was listening to Phatik, Makhan was listening to Phatik. इसके जो मुख्य पात्र हैं, एक माखन है और एक फटिक है, दोनों भाई हैं। माखन छोटा भाई है और फटिक बड़ा भाई है। When the tells him to get off the log, नदी में एक लकड़ी का लट्ठा पड़ा हुआ है, जो, जो फटिक है उसको लकड़ी के लट्ठे को नदी में धकेलना चाहता था, परंतु उसका जो छोटा भाई है माखन वो उस पर आकर बैठ जाता है।
Phatik is one who is blame for hitting his brother. और जो फटिक है, हु इज ब्लेम, जो दोष देता है, फॉर हिटिंग, हिट मीन्स मारना, हिज ब्रदर अपने भाई को, and bringing conflict into the home, जिसकी वजह से घर में क्या शुरू हो जाता है, ब्रिंगिंग शुरू होना, कॉन्फ्लिक्ट झगड़ा, इनटू द होम घर में। यानी दोनों भाइयों की जो झगड़े की जड़ है वो क्या हुआ, लकड़ी का लट्ठा हुआ। Phatik, Phatik's mother lacks the responsibility, Phatik की जो माता है, लैक्स मीन्स उसमें कमी है, रेस्पॉन्सिबिलिटी मीन्स जिम्मेवारी की, that is required to raise, require means मांग, टू रेज फटिक, जो कहानी का जो मुख्य पात्र है जिसका नाम फटिक है। She likes he should go to Calcutta with his uncle Bishambar. जो फटिक के एक मामा हैं उनका नाम है बिशंबर। वो कहती है कि शी लाइक, वह पसंद करती है, he should go to Calcutta with his uncle Bishambar. वो चाहती है कि वह फटिक अपने मामा बिशंबर के साथ कलकत्ता चला जाए। Phatik's school days in Calcutta were also miserable occasion for him. और जब वो कलकत्ता चला जाता है तो वे स्कूल के दिन जो है उसके लिए बहुत ही दुखदाई बन जाते हैं। द यूनिटी दैट फटिक, और यूनिटी जो उसका संगठन था, that Phatik had the village, जो उसने गाँव में इकट्ठा कर रखा था अपना संगठन, उसकी बात है। He does not have to Calcutta. A difficult role for any 14-year-old boy to play, particularly when they are not getting support that they need from adults around them. A difficult role, एक बहुत मुश्किल रोल हो जाता है any 14-year-old boy, एक 14 वर्ष की आयु के बच्चे के लिए। प्ले मीन्स निभाना, पर्टिकुलरली व्यक्तिगत रूप से, when they are not getting support, जब वो नहीं पाता है, सपोर्ट मीन्स यानी उसका कोई, उसकी कोई तरफदारी नहीं करता, उसका कोई पक्ष नहीं लेता, that they need from adult around them, क्योंकि और उसके चारों ओर जो है अडल्ट यानी वयस्क, उससे अधिक आयु के व्यक्ति हैं। फटिक मिस्ड फटिक मिस करता है द विलेज, अपने गांव को, is noticeable by the fact, वो बहुत परेशान हो जाता है कलकत्ते में और अपने गांव को बहुत मिस करता है। वो यही जो तथ्य है, फैक्ट मीन्स तथ्य, that he attempt, attempt mean प्रयास करना, कोशिश करना, टू वॉक होम, पुनः घर वापसी का, टू द विलेज, अपने गांव वापस आने के लिए तथ्यों के आधार पर वो बहुत ही कोशिश करता है। But instead manage to make himself sick, परंतु इनस्टीड मीन्स बजाय, मैनेज, उसको मैनेज करने के बजाय टू मेक हिमसेल्फ सिक, वो क्या हो जाता है, बीमार हो जाता है। The end of the story, और इस कहानी का जो अंत है, इज सो इंटरेस्टिंग, वो इतना इंटरेस्टिंग है, as it becomes clear to the reader that Phatik due to his illness is delusional, यानी उस इतना इंटरेस्टिंग है, become clear to to the reader, जो पढ़ने वाला है उसके लिए एकदम सरल हो जाता है। Phatik due to his illness, उसकी बीमारी के कारण, और डेल्यूशनल कहते हैं भ्रम का शिकार होना। It is there where the blame for Phatik's premature death lays, और अंत क्या होता है कि उसकी फटिक की उसमें मृत्यु हो जाती है। Neither women has neither women has shown Phatik love the deserve and needed, ना तो नाइदर मीन्स ना ही तो वुमेन्स मीन्स महिला जो उसकी मामी है, he has shown Phatik's love मतलब जो प्यार जो स्नेह है उसको उस घर में अपने मामा के घर में चाहिए था, डिजर्व मीन्स योग्यता एंड नीडेड मीन्स आवश्यकता, लव मीन्स प्यार, जो फटिक को चाहिए था प्यार और सम्मान, जिस चीज़ की उसको आवश्यकता थी वो उसको नहीं मिला उस घर की महिला द्वारा। The author possibly suggesting that Phatik should never have been taken out of the village environment he was used to. Author जो है संभवतः कोशिश करते हैं सजेस्ट करने की कि lover of that the Phatik should never have been taken out the village environment he used to, environment कहते हैं पर्यावरण, ही वाज यूज्ड टू जिसका वह आदि था, उसको वह पर्यावरण वह वातावरण उसको शहर में नहीं मिला। He was a lover of nature, वह क्या था, he was a lover of nature, nature means प्रकृति, वह प्रकृति का प्रेमी था। But he ended his life surrounded by the walls of Calcutta, परंतु हुआ क्या, जैसा उसने सपने सजा रखे थे कलकत्ता जाने के, वहाँ पर रहने के, बहुत कुछ सीखने के, उसका उल्टा हुआ। ही एंडेड हिज लाइफ, उसका जीवन समाप्त हो गया। एंड मीन्स समाप्त होना, हिज लाइफ उसका जीवन, सराउंडेड मीन्स जो चारों ओर से घिरा हुआ था, दी वाल्स मीन्स वाल्स कहते हैं दीवार, ऑफ कलकत्ता अर्थात कलकत्ता की जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें थीं उन उन दीवारों के बीच में उसका दम घुट रहा था। स्टार्ट द लेसन. प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। Phatik Chakraborty was ring leader among the boys of the village. Phatik Chakraborty was ring leader, ring leader कहते हैं अनैतिक कार्यों का सरदार। अमंग द बॉयज, अमंग कहते हैं बीच में, द बॉयज ऑफ विलेज गांव के लड़कों के बीच में फटिक चक्रवर्ती एक सरदार बना हुआ था, अर्थात फटिक चक्रवर्ती गांव के लड़कों का सरदार था। A new mischief got into his head, एक नई शैतानी उसके दिमाग में आई। There was a heavy log laying on the mud flat of the river waiting to be shaped into a mast for a boat. There was a heavy log laying, heavy means भारी, लॉग मीन्स लट्ठा लकड़ी का, लेइंग पड़ा हुआ था, in the mud flat of the river, नदी के जो समतल कीचड़ थी उसमें एक लट्ठा पड़ा हुआ था, वेटिंग जो प्रतीक्षा कर रहा था, टू बी शेप आकार में आने की, इनटू द मस्ट, मस्ट कहते हैं नाव का मस्तूल होता है, फॉर ए बोट नाव के लिए, अर्थात नदी के समतल कीचड़ में लकड़ी का एक लट्ठा पड़ा हुआ था जो कि नाव के मस्तूल के आकार में आने की प्रतीक्षा कर रहा था। He decided that they should all work together to shift the log by the main force from its place and roll it away. He decided, उसने निश्चय किया, that they should all work together to shift the log by main force from its place and roll it away. अर्थात उसने निश्चय किया कि वे सब मिलकर उस लट्ठे को पूरी ताकत से उसकी जगह से लुढ़काते हुए दूर ले जाएं। The owner of the log would be angry and surprised and they would all enjoy the fun. इससे क्या होगा, क्योंकि वे एक शैतानी बच्चे थे, उनके दिमाग में नई नई खुराफात सूझती थी, तो, तो उन्होंने सोचा इससे इस द ओनर मीन्स मालिक ऑफ द लॉग लट्ठे का, वुड बी एंग्री नाराज हो जाएगा, एंड सरप्राइज आश्चर्यचकित होगा, and they would all enjoy the fun और वे सब उससे मजा लेंगे। Everyone seconded the proposal and it was carried unanimously. अर्थात एवरीवन सेकेंडेड द प्रपोजल, इस प्रस्ताव को सभी ने मान लिया और सर्वसम्मति से इसे ले जाया गया।
यूनैनिमसली कहते हैं एक मत से या सर्वसम्मति से। But just as the fun was about to begin, लेकिन जैसे ही मजा आने वाला था, माखन फटिक्स यंगर ब्रदर, जो फटिक का यंगर ब्रदर मीन्स छोटा भाई था, सॉन्टर्ड अप, वो वहाँ पर घूमते हुए आया, and sat down on the log, और लकड़ी के लट्ठे पर वो बैठ गया। इन फ्रंट ऑफ मीन्स सामने, them all without a word, उन सबके सामने बिना कुछ एक शब्द कहे माखन फटिक का छोटा भाई घूमते हुए आया और उन सबके सामने बिना कुछ कहे उस लट्ठे पर बैठ गया। The boys were puzzled for a moment, the boys mean लड़के, वर पुलज्ड परेशान हो गए, फॉर ए मोमेंट एक क्षण के लिए, या एक क्षण के लिए वे सभी उस समय हैरान हो गए। He was pushed rather timidly, he was pushed उनमें से by one of the boys, उनमें से एक लड़के ने डरते डरते उसे उठाने के लिए धक्का दे दिया। टोल्ड टू गेट अप, उठाने के लिए उसे धक्का दे दिया। बट लेकिन ही रिमाइंड क्वाइट अनकंसर्ड, अनकंसर्न कहते हैं बेपरवाह, उस धक्के की परवाह किए बिना उस पर कोई उसका असर नहीं हुआ। He appeared like a young philosopher meditating on the futility of games, लेकिन वह छोटे दार्शनिक की तरह खेलों की जो निर-, निरर्थकता होती है उस पर ध्यान लगाता रहा। Futility of games. Phatik was furious, Phatik को गुस्सा आ गया। फेरियस मीन्स गुस्सा होना। माखन, ही क्राइड, वह चिल्लाया, वह चिल्लाया, उसने आवाज़ दी उसको। If you don't get down this minute I will trash you. Phatik को गुस्सा आया, वह चिल्लाया, माखन अगर तुम इसी क्षण नहीं उतरे तो मैं तुम्हें पीटूँगा। Makhan only moved to a more comfortable position, परंतु हुआ क्या, माखन और आराम से संभल कर बैठ गया।
नाउ मीन्स अब, if Phatik was to keep his regal dignity before the before the public, परंतु अब if Phatik was to keep, Phatik को रखना था हिज रीगल डिग्निटी, अपना शाही गौरव, बिफोर द पब्लिक, सबके सामने। इट वाज क्लियर, तो यह साफ था, he ought to carry he ought to carry out his threat. Threat means धमकी, तो ये साफ था कि उसे अपनी धमकी को पूरा करना था। But his courage failed him at the crisis, लेकिन संकट के समय उसका साहस जवाब दे गया। करेज मीन्स साहस, फेल्ड मीन्स असफल हो गया, हिम एट हिज क्रिसिस, उस संकट के समय। क्रिसिस कहते हैं संकट को। His fertile brain however rapidly seized upon a new maneuver which would discomfit his brother and afford his followers an added amusement. Fertile means शातिर, सीज्ड मीन्स नाकाम, एम्यूजमेंट मीन्स मजाक बनाना। उसको अपनी धमकी को पूरा करना था, अगर अपना शाही सम्मान, शाही गौरव सबके सामने रखना था तो, परंतु संकट के समय उसका साहस जवाब दे गया। ऐसा लगा कि उसका शातिर दिमाग उसके भाई से युक्ति के सामने जो है नाकाम हो गया। और इससे क्या हुआ, उसके जो अनुयायी थे, उसके जो फॉलोअर्स थे, एन एडेड एम्यूजमेंट, उनको मजाक बनाने का अवसर मिल गया। ऐसा उसके मन में चल रहा था फटिक के। He gave the word of command to roll the log and Makhan over together. अब उसने आदेश दिया कि लट्ठे के साथ माखन को भी लपेटकर लुढ़का दिया जाए। अपने जो साथी थे उनसे कहा फटिक ने कि लकड़ी के साथ साथ इसको भी लुढ़का दो। Makhan heard the order and made it a point of honour to stick on.
माखन ने जब यह आदेश सुना और अपने सम्मान पर वो अडिग रहा। But he overlooked the fact like those who attempt earthly fame in other matters that there was a peril in it. लेकिन क्या हुआ, उसने उस तथ्य की अनदेखी इस तरह कर दी, like those who attempt earthly fame in other matters, जैसे कोई व्यक्ति सांसारिक प्रसिद्धि के लिए उससे जुड़ी जोखिम उठा लेता है। That he that there was peril in it, peril कहते हैं जोखिम को। The boys began to heave at the log with all their might, calling out one two three go. At the word go the log went and with it went Makhan's philosophy, glory and all. लड़कों ने अपनी पूरी ताकत, द बॉयज बिगन, लड़कों ने शुरू कर दिया, to heave at the log with all their might, calling out, ये पुकारते हुए पूरी ताकत उस लट्ठे पर लगा दी। वन टू थ्री गो, उस लट्ठे को एक दो तीन गो बोलते हुए उठाना शुरू किया। एंड लॉग वेंट, और जो वो लट्ठा था वो लुढ़क गया, चला गया। With it went Makhan's philosophy, glory and all. Go बोलते ही लट्ठा चला गया और माखन का ध्यान और उसकी प्रतिष्ठा सब कुछ चला गया। All the others other boys shouted themselves hoarse with delight. All the other boy, yes, shouted themselves hoarse with delight. <coughs> अन्य सभी लड़के अपनी कर्कश आवाज में खुशी मनाने लगे। होर्स मीन्स कहते हैं कर्कश, विद डिलाइट आनंद के साथ खुशी मनाने लगे।
But Phatik was a little frightened, लेकिन फटिक वाज था, ए लिटिल थोड़ा सा, फ्राइटेंड भयभीत या डरा हुआ, लेकिन फटिक थोड़ा सा डर गया था। ही न्यू वह जानता था, व्हाट वाज कमिंग कि क्या होने वाला है, क्या होने वाला था वो जानता था। And sure enough Makhan rose from mother's earth blind as faith and screaming like the furious. Makhan आवेश में जमीन पर से उठा। He rushed at Phatik and scratched his face and beat him and kicked him and then went crying home. The first act of the drama was over. जो माखन था फटिक का छोटा भाई, वो आवेश में जमीन पर से उठा और वह फटिक की तरफ जोर से दौड़ा, उसका मुंह नोच लिया। Scratched his face and beat him, उसे पीटा, एंड किक्ड हिम, उसे लात मारी, and then went crying home, और फिर रोते हुए घर चला गया। The first act of the drama was over. नाटक का पहला अंक समाप्त हो चुका था।